जय माता दी दोस्तों, हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। ये व्रत सुहागिन महिलाओं के लिए खास महत्व रखता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए निर्जला व्रत रखती हैं और चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही ये व्रत खोला जाता है। दोस्तों, करवा चौथ का व्रत पति पत्नी के बीच अटूट प्रेम का प्रतीक माना जाता है। इस खास दिन पर सुहागिन महिलाएं सरगी खाकर व्रत की शुरुआत करती हैं और दिन भर अन्न और जल ग्रहण नहीं करती हैं। इसके बाद शाम को सोलह श्रृंगार करके अच्छे से तैयार होकर शुभ मुहूर्त में करवा चौथ माता की और गणेश जी की पूजा करती हैं। इस दिन अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए करवा चौथ की व्रत कथा सुनना व पढ़ना बेहद ही शुभ माना जाता है और शाम को चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोला जाता है। मान्यता है कि करवा चौथ का व्रत रखने से वैवाहिक जीवन में प्रेम बढ़ता है और सुख और सौभाग्य में वृद्धि होती है। दोस्तों, करवा चौथ के दिन सुहागिन महिलाओं को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करने के बाद घर के मंदिर में दीप जलाएं, साफ सफाई करके भगवान का स्मरण करें। इसके बाद व्रत का संकल्प लें। अब सास द्वारा भेजी गई सरगी खाएं और पूरे दिन शिव पार्वती का ध्यान करें। शाम को शुभ मुहूर्त में जिस स्थान पर करवा चौथ की पूजा करनी है उसकी साफ सफाई करें और वहाँ पर करवा चौथ का कैलेंडर लगाकर उसका पूजन करें। अब चावल पीसकर चौक पूरें। इसके बाद लकड़ी की चौकी पर पीतल और मिट्टी का करवा स्थापित करें। उसके ऊपर आठ पूरियों की अठौरी, हलवा, पूड़ी आदि जो भी बनाया है उसे रखें। अब आप विधिवत शिव पार्वती गणेश व करवा चौथ माता की पूजा करें। इस दिन माता को श्रृंगार का सामान अवश्य चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं। विधिवत पूजा करने के बाद करवा चौथ व्रत की कथा सुनें। अंत में आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। अब जब रात में चंद्रमा उदय हो जाए तब आप चंद्रमा की पूजा करें। चंद्रमा के दर्शन करते हुए छलनी से अपने पति के दर्शन करें। इसके बाद चंद्रमा को अर्घ दें और पति के पैर छूकर उनके हाथ से ही जल ग्रहण करके व्रत संपूर्ण करें। चलिए जान लेते हैं कि साल 2024 में करवा चौथ का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि इस बार चतुर्थी तिथि की शुरुआत 20 अक्टूबर 2024 की सुबह छः बजकर छियालीस मिनट पर हो जाएगी और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 21 अक्टूबर 2024 की सुबह चार बजकर सोलह मिनट पर होगी। तोदिया तिथि की मान्यता के अनुसार इस साल करवा चौथ का व्रत 20 अक्टूबर 2024 दिन रविवार को रखा जाएगा।
और इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 20 अक्टूबर की शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर दो मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि एक घंटा सोलह मिनट की रहेगी। दोस्तों, करवा चौथ का व्रत सूर्योदय से लेकर चंद्रोदय तक रखा जाता है। तो इस साल व्रती को करवा चौथ के दिन तेरह घंटा उनतीस मिनट तक निर्जल व्रत रखना होगा। ये व्रत सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट से शाम सात बजकर चौवन मिनट तक रहेगा और इस दिन चंद्रोदय का समय 20 अक्टूबर की शाम सात बजकर चौवन मिनट पर होगा। तो आप चांद निकलने के बाद चंद्रमा को अर्घ देने के बाद व्रत का पारण कर सकती हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।